नमस्कार दोस्तों, मैं तुकेश साहू आप सभी का प्रकाश पटेल जी के YouTube channel Hindi shorthand dictation में स्वागत करता हूं। यदि आप हमारे चैनल में नए हैं तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों से ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। इस dictation का पीडीएफ पाने के लिए हमारे WhatsApp Group एवं Telegram Channel Join करें, Link नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई है। आज की dictation की गति है सत्तर शब्द प्रति मिनट। चलिए dictation स्टार्ट करते हैं। dictation स्टार्ट होगी पांच सेकेंड बाद। चीन और अमेरिका के बीच दक्षिणी चीन सागर, हांगकांग और ताइवान को लेकर मतभेद गहराते जा रहे हैं। दोनों देश एक दूसरे से जंग के लिए तैयारी कर रहे हैं। यह जंग कभी भी हो सकती है। चीन पर पूरी दुनिया में कोरोना वायरस फैलाने का आरोप है। इससे दुनिया के तमाम देश उससे नाराज हैं। इससे दुनिया का ध्यान भटकाने के लिए वह अपने पड़ोसी देशों को धमका रहा है। भारत से भी लद्दाख की सीमा पर चीन की तनातनी बनी हुई है, लेकिन चीन अमेरिका के बीच जंग शुरू होते ही यह विश्व युद्ध में बदल जाएगी। इसमें उत्तर कोरिया, दक्षिण कोरिया, जापान, ब्रिटेन, फ्रांस जैसे देश भी शामिल हो जाएंगे और अंततः पूरी दुनिया इसकी चपेट में आ जाएगी। इस विश्व युद्ध में कोई भी देश परमाणु बम इस्तेमाल करके दुनिया को परमाणु युद्ध में झोंक देगा। पैरा पिछले दो महीने में कोरोना वायरस को लेकर चीन और अमेरिका के बीच तीखी बयानबाजी हुई है। चीन यहां तक कह चुका है कि अगर अमेरिका ने उकसाया तो छियासठ साल पहले की जंग फिर दोहराई जाएगी। अमेरिका को पिछले चार दशकों में इतनी सीधी धमकी किसी देश ने नहीं दी।
1950-53 की लड़ाई में अमेरिका और चीन के बीच हुई लड़ाई के तौर पर देखा गया। दोनों तरफ के तीन लाख से ज्यादा सैनिक मारे गए थे। अब एक बार फिर विवाद बढ़ता जा रहा है। आलम ये है कि राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप लगातार चीन पर पाबंदियां लगाते जा रहे हैं। उन्होंने अपने ताज़ा फैसले में चीन से आने वाले यात्री विमानों पर प्रतिबंध लगाने का फैसला किया है। 16 जून से दोनों देशों के बीच विमान सेवाएं बंद हो जाएंगी। इससे चीन की मुश्किलें बढ़नी तय मानी जा रही है। ये सब कुछ ऐसे समय में हो रहा है जब कोरोना की महामारी का दंश झेल रहे देशों की अर्थव्यवस्था को दोबारा पटरी पर लाने की कवायद जोर शोर से चल रही है। अमेरिका और चीन के बीच की ये तनातनी यूं तो काफी लंबे समय से है, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप के राष्ट्रपति बनने के बाद से इसमें विवादों की खाई और अधिक चौड़ी हो गई है। दक्षिण चीन सागर दोनों देशों के बीच छिड़े ट्रेड वार, कोरोना उत्पत्ति को लेकर उठे सवाल और तीखी होती बयानबाजी के बीच अब ताइवान और हांगकांग का मुद्दा भी इसमें अपनी भूमिका निभाने लगा है। यही वजह है कि दोनों जिस तरह का रुख इख्तियार कर रहे हैं, उससे लगता है कि ये आर पार की जंग के लिए कहीं ना कहीं तैयार हो रहे हैं। स्टॉप।